असलाबनेकूम हम फिर एक नई वीडियो और नए घर के साथ हैं डी एचे रैबर के सेक्टर टू और ब्लॉक एफ में यह आप घर के अलिवेशन देख लें इंतहाई खुबसूरत अलिवेशीट का करवा देता हूं यह आप देखें यह अलिवेशन देखें बहुत यह पोर्चा आगया बड़ी गाड़ी आपकी एजिली जो है ना एड़जस्ट हो सकती है यह साइट स्ट्रीट क्योंके डी एचे रैबर में या डी एचे में जितने भी घर होंगे अकोर्डिंग टू मैप आपने बनाने आप किसी किसम की कोई वाइलेशन नहीं कर सकते यह पूरे लेविंग एरिया का विजट कर वालू यह इसकी आप सेलिंग देख सकते हैं डी सेंट और लेटेस्ट डिजाइन है सामने विडिया वाल है एलसेडी के लिए जगा है यह उपर जाने का रश्ता है बेसिकली यह एक फैमिली के लिए घर है लेकिन बहुत अच्छा उ यह नीचे वाला इसका रूम आ गया रोश्ट यह नीचे वाला रूम वाल पेपर देखें माशालला कि अपना खुब सुरत है मैं आपको क्रीम से भी दिखाता हूं कि बहुत अच्छी क्वालिटी का है कई वाल पेपर जो है क्वालिटी होती है उतर जाते हैं ज्यादा ग् यह देखें कबर्ड कबर्ड चेक करें आप कनाल के घर जितनी कबर्ड है फुल रूम साइज और यह नीचे इसका वोश्मा आ गया टाइल्स देखें आप जाए यह देखें आपको नोट कर सकते हैं कि वाल पेपर जैसे लगया दिवार के साथ टाइल्स लग ही नही नहीं अब मैं इसका आपको विजर्ट करवाता हूं किचन और ड्राइंग रूम जो हम सामने एंटर हो रहे हैं यह उन्होंने मैप थोड़ा सा डिफ्रेंट दिया और इंतहाई खुब्सूरत इसको यूटलाइज किया किचन चेक करें जरा कितना खुल है दस मल्ले के घर जितना तकरीबन किचन है उनका और इंतहाई डी सेंट वूड़ वरक है यह पहला गार जिसमें मैं सकलर का वूड़ वरक देख रहा हूं आप देखेंगे बहुत अच्छा लग रहे हैं यह नीचे वूड़न टायल जा गई यह किचन में वूड़ वरक आ गया यह जो है आपको एक एक चीज मैंने का दिखा दूँ लेकिन मैप इंधाई खुब्सूरत है और डिफरेंट है और अच्छा लग रहा है बाई से एलिवेशन भी इनका डिफरेंट है और मैप भी डिफरेंट है यह आपका मुझ पर लेचलते हैं यह उपर का लिविंग एरिया यह सामने आप उस पर देख सकते हैं वाल पेपर शीलिंग यह सीलिंग इंतहाई खुब्सूरत आगई इसके अंदर और यह डिफरेंट डिजाइन है सीलिंग का रूम साइज आप देख लें एक दफ़ा और यह आगया इसका वाश रूम कराल के घर की कबट रहें यह नीचे वाश रूम इंतहाई वाइड है खुलें एक फैमिली के लिए उन्हें ने बनाया तो उन्हें वैप को बड़ अच्छा यॉटलाइज किया है सिरफ ट्राइं को मिस करके बाकी इचेंड एप्रिधिंग कबट अगर मैं आपको शारी दिखा सको तो कनाल कियें बिल्कुल यह मैं आपको विजट करवाता हूं इसके दूसरे रूम क्यूंके मैप डिफरेंट है तो कुछ डिफरेंट भी होना चाहिए इसलिए रूम इसमें हैं तीन एक रूम यह आगया रूम साइज देखें और वाल्प बड़ी जिसकी वज़ा से आपको रोशनी और हवा का इशू नहीं आएगा यह उपर शिलिंग आगी यह इसके वाश्रूम का दर्वाजा आगया इसका वाश्रूम चूंके उपर रूम्स तीन है तो दो रूम्स को अटैच ए तो मैं आपको इदर से इसका विजट करवाता हूँ रूम नंबर थ्री यह उपर जाने का रस्त है मैं आपको च्छत भी विजट करवाऊंगा लेकिन उससे पहले मैं आपको इसका आखरी और तीसरे रूम पे जो है रूम दिखा लूए यह आगया जी वो रूम साइज देखें इसका भी प्रॉपर और और यह इसकी आगी जी इस रूम में भी कबट अब हम आपको इसका फाइनल जो है जा से विजट रवाएंगे जिससे आपको ब्लॉग का आइडिया हूँ यह हम जा रहे हैं जी आप इसकी च्छत विजट करने के लिए यह उपर चोटी इसी स्पेस के साथ मम्टी आगी यह आगे जिसकी च्छत आज के लिए इतना ही अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक करें शेयर करें और लाजमी सब्सक्राइब करें ताके हम आपको मुख्तलिफ किसम के डिजाइन्स के साथ जो है घर अंदर से विजट करवा सकें मुख्तलिफ सुसाइटिस पिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आला आफेज